त्सकूलि नहीं सब्सक्राइब प्राइब कॉं가जिस कि पूर्व द्यक्ष राहुल गांधी के एक बयान पर लोगसभा में जम कर हंगा मा राहुल गांधी ने बयान देश में हो रहे रेप की घटनाओं पर दिया था जारखन के गोड़ा में उन्होंने देश को रेप इन इंडिया कहा था जिस पर लोगसभा में स्मृती इरानी समेथ बीजेपी की महिला नेताओं ने जम कर हंगामा किया और लोगसभा अध्यक्ष से राहुल गांधी पर कारवाई करने की मांग की स्मृती इरानी समेथ बीजेपी की तमाम महिला सांसदों ने राहुल गांधी पर निशाना साधा और उनसे माफी की मांग की स्मृती इरानी ने राहूल गांधी के बयान की निंदा करते हुए कहा कि वे रेप को राजिनीतिक हतियार के तौर पर इस्तमाल कर रहे हैं क्या वे चाहते हैं कि महिलाओं के साथ रेप हो इस दोरान भाजपा की तमाम महिला सांसन लोग सभा में अपनी जगह पर खड़ी हो गई और राहूल गांधी माफी मांगों के नारे लगाने लगी आखि राहूल गांधी ने अपने बयान में क्या कहा था देखिए इस विडियो है अब आप जहां भी देखो मेट इन इंडिया है रेप इन इंडिया जहां भी देखो अगबार खोलो जारकण में महिला पर बलतकार उत्तर प्रदेश में देखो नरेंद्र मोदी के मले ने महिला का रेप किया उसके बाद गारी का एक्सेडंट हो गया नरेंद्र मोदी एक शब नहीं बोलता हर प्रदेश में हर रोज रेप इन इंडिया नरेंद्र मोदी जी कहते हैं बेटी पढ़ाओ बेटी बचाओ मोदी जी आपने ये नहीं बता किस से बचाना है बीजेपी के एमेले से बचाना है और ये देश को बाटते हैं दिन बर 24 गंते ये देश को बाटने का काम करते है दिन बर 24 गंते निका यही काम है एक जाट को दूसरी जाट से लडाएंगे एक प्रदेश को दूसरे प्रदेश से लडाएंगे एक धन को दूसरे धन से लडाएंगे हिंदुस्तान को तोरने का बाटने का काम करेंगे 24 गंटा और फिर पूरा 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 पैसा अदानी अंबानी अदानी अंबानी गौरतलब है कि लोकसभा के अलावा राजसभा में भी शुक्रवार को राहूल गांधी के बयान को लेकर हंगामा हुआ राजुसभा के चेर्मेन वेंकाया नाइडू ने कहा कि आप किसी ऐसे व्यक्ति का नाम नहीं ले सकते जो इस सदन का हिस्सा नहीं है किसी को भी सदन की कारवाई बाधित करने का धिकार नहीं आखिर राहुल गांधी ने अपने बयान में क्या कहा था देखिए इस वीडियो और गट बंदन के हमारे नेता कार्यकरता भाई और बहनों प्रेस के हमारे मित्रों आप सब का यहां बहुत-बहुत स्वागत नमस्कार और जो छट पे लोग है इस साइड और उधर पीछे पानी के समस्या कैसी है पीने का पानी है साफ पानी मिल रहा है हां साफ पानी नहीं है पीने का पानी नहीं है वाटर टैंक जो है काम नहीं करते हैं सभी बात है ना है हैंट पंप काम करते हैं आपने अपने आप से कभी पूछा कि 21 सदी में आपको आज यहां पीने का पानी क्यों नहीं मिल रहा है आपने कभी यह सवाल पूछा अपने आप से कि नरेन मोदी बड़ बड़ भाशन करते हैं बीजेपी की सरकार है चांद की बात करते हैं रोकेट की बात करते हैं मगर यहां पे आम जंता को पानी पीने का ही नहीं है मैं आपको बताता हूँ आपको पानी क्यों नहीं मिलता है आज मैं यहां यही बात आपको समझाने आया हूँ कि यहां आपको और आपके बच्चों को साफ पानी क्यों नहीं मिलता जारकंड में पैसे की कोई कमी नहीं है ये गरीब प्रदेश नहीं है लोग गरीब हैं मगर ये गरीब नहीं है इसमें जल, जंगल, जमीन सब कुछ है धेर सारे मिनेरल्स है मगर आपको पीने का पानी नहीं पांच साल पहले नरेन लमोदी प्रधान मंत्री बने पहला काम नोट बंदी याद है आपको बुल गए गरीब जंता के जेब से पैसा निकाला ये हमारी माता है बहने आई है दूर दूर से आई है इनके घर में गुसकर पैसा निकाला गया इनको बैंक के सामने खळा के अगया नरेन लमोदी ने कहा था काले धन के खिलाफ लड़ाई त्यार हो जाव इंदुस्तान काले धन के खिलाफ लड़ाई होने जा रही है पुरे देश को ठावभा कर दिया बाई और बैनों लाइन में आपने अदानी जी को देखा देखा सूटबूट वालों को देखा और अब पतियों को देखा ना लाइन में हिंदुस्तान के सब से सब गरीब लोग कड़े थे किसान मजदूर चोटे दुकानदार बेरोजगार युवा माताय मैंने सब कड़ी थी आपका लाखों करोर रुपए लेकर नरेंद्र मोदी ने पंदरा लोगों को दिया पिछले पांच सालों में स्वयम नरेंद्र मोदी ने तीन लाख पच्चास हजार करोर रुपए हिंदुस्तान के 10-15 सबसे बड़े अरब पतियों का करजा माफ किया है कुछी दिन पहले एक लाख पचास हजार करोर रुपए टैक्स माफ किया यह आपका मोबाइल फोन का दाम बढ़ा आपके जेब में से पैसा लिया जा रहा है मगर दाम बढ़ने से एक दम पहले नरेंद्र मोदी ने साथ हजार करोर रुपए टेलिफोन की कमपनियों का माफ किया पैसा पैसा देना था सरकार को नरेंद्र मोदी ने मीटिंग कही कहा नहीं भईया पैसा देने की ज़रूरत नहीं है तुम लेओ साथ हजार करोर रुपए पैसे की ज़रूरत है हिंदुस्तान की जनता है लेओ मज़े करो उन्होंने 50% सेलफोन के रेट बढ़ा दिया अब हुआ क्या आपका पूरा का पूरा पैसा पंद्रा लोगों के पास है अँआ और यहां आप तूट वेंट है तूटे हुए हैंट पप को चलाते हो खड़ा कट खड़ा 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 चलाते है पानी नहीं निकलता उसमेंसे अदानी जी के घर में मिनरल बॉटल की बॉटल ऐसी बड़ी बड़ी लाइन लगी वहाँ पर कोई कमी नहीं है अच्छा जमीन चाहिए जमीन चाहिए पंद्रह मिनट में जारकंड के गरीब से गरीब किसान की जमीन जारकंड की सरकार लैंड बैंक बना कर छीन लेती है टाइम नहीं लगता दो मिन्ट लगते हैं यह अच्छी लग रही है आज चलो इसको ले लेते हैं यह काम पहले चत्तिसगर राजिस्तान मध्यप्रदेश में होता था बीचेपी की सरकार थी 24 गंटे वहाँ पर जमीन चीनी जाती थी हम जमीन अधिकरन बिल लाए लागू किया उसे जाहिए 36 गंट में पता लगेगा मार्किट से चार गुना जादा जमीन के लिए पैसा मिलता है किसान को चार गुना जादा मार्किट रेट से चार गुना जादा और बिना किसान के पूछे बिना आदिवासी दलित से पूछे गरीब से पूछे सवन किसान से पूछे जमीन नहीं ली जा सकती कर लो जो करना है 36 गड़ में जमीन नहीं ली जा सकती और एक और बात सुन लो अगर 36 गड़ में किसी बड़े उद्योग पती ने किसान से जमीन ली और 5 साल के अंदर उसमें काम नहीं शुरू किया तो वो ही जमीन वापिस किसान के हवाले कर दी जाती है ताटा कंपनी है दुनिया की सबसे बड़ी कंपनी है ताटा कंपनी से 36 गड़ की सरकार ने जमीन लेकर वापिस आदिवासी और किसानों को पकड़ा दी बाईयों और बेनों आपको ये बात समझनी पड़ेगी बेरोजगारी है जहां भी देखो 36 गड़ जहार कंड जहां भी पहले देखो बेरोजगारी बेरोजगारी अब जाहिए 36 गड़ पूछिए बेरोजगारी का क्या हुआ गायब हो गई मध्या प्रेदेश जाहिए पूछिए क्या हुआ बेरोजगारी का गायब हो गई कि राजिस्तान में क्या हुआ गायब हो गई कैसे हुई मैं बताता हूं और बेरोजगारी कैसे आई वो भी बताता हूं कि हम मंड्रेगा लाए बोजंद कादिकार कि सही MSP और हमने किसानों मजदूरों के जेब में पैसा डाला यूपिया की सरकार थी 24 गंटा हम वोई काम करते थे मंड्रेगा में दो भोजंद के अधिकार में दो जमीन अधिकरन बिल किसानों का पैसा नहीं लुटना चाहिए जैसे आपके जेब में हातों में पैसा आता था माताओं बेहनों के जेब में माताओं बेहनों के हात में पैसा जाता था आप माल खरीते थे माताय बहने साड़ी करीती थी बच्चों के लिए साबुन, टूथब्रश, टूथपेस, शर्ट, पैन, बूट, जुता जैसे आप माल खरीते थे फैक्ट्रिया माल बनाती थी फैक्ट्रिया माल बनाती थी उनी फैक्ट्रियों में आपके बच्चों को रोजगार मिलता था ऐसे हिंदुस्तान चलता था जितना हमने देखा जितना पैसा हम गरीबों के हाथ डालते थे उतनी तेजी से हिंदुस्तान की अर्द्ववस्ता चलती थी जितना हम डालते थे उतनी तैजी से चलती थी मंद्रेगा हमने डाला उनी उद्यों पतियों ने चलाया कि भाया पैसा जाया हो रहा है नहीं पैसा जाया नहीं हुआ इंदुस्तान की अर्वेवस्ता चली नौ परसेंट पर चल रही थी अब नरेंद मोदी ने क्या किया आपके जेब में से पैसा निकाल दिया पूरा पूरा पैसा आपके जेब में से निकाल दिया माताओं बेनों के घर से निकाल दिया नोट बंदी गबर सिंग टैश्च छोटे दुकानदारों ची ठीन लिया आपके पास माल खरीदने का पैसा आपने माल करीदना बंद किया, शर्ट करीदना, पैंट करीदना, मॉबाल फोन करीदना बंद किया, क्या हुआ, सब फैक्टरिया बंद हो गई, फैक्टरिया बंद हो गई, क्या हुआ, बेरोजगारी शुरू हो गई, आज 45 साल से सबसे ज़्यादा बेरोजगारी हिंदुस् नरेंद्रमोदी और ज्ञारकंट की सरकार पूरा का पूरा पैसा 15 अमीर लोगों को देती है मैं आपको गैरंटी करके बता रहा हूं आप बेरोज़ारी गायब करना चाहते हो फाट्रियों को चालू करना चाहते हो किसानों को सई MSP दो मंद्रेगा चालू करो जमीन अधिकरन बिल लागू करो और जो पैसा 15-20 उद्योग पतियों को अरब पतियों को दे रहे हो वो किसानों को मज़ूरों को दो देखो कैसे अर क्या है इस जेब में से पैसा निकालेंगे इस जेब में से पैसा निकालेंगे जहां भी आपका पैसा आप से पैसा चीनेंगे यह आपके यहां जो पानी नहीं है यह क्या है यह वही तो है आप सोचते हो कि भाईया हमारे पीने को पानी नहीं है मगर पीने का पानी इसलिए नहीं है क्योंकि सरकार का पैसा पीने के पानी दिलाने में नहीं जा रहा है manufacture ग्यारा कि ए विछों कि सरकार का पैसा आपको बिजली देने में क्यों नहीं कहता अपने बाशन में यह क्यों नहीं कहता कि प्याज कदाम 200 रुपए हो गया कि अब आएगा नरेंद्र मोदी आता है आते हैं कहते हैं भाई और बहनों कि पानी पीने को नहीं है ना मगर अपने रॉकेट बेजा चांद तक रोकेट नरेंद्र मोदी नरेंद्र नरेंद्र मोदी नरेंग चांद तक आप कहते हैं थोड़ा सा पानी भी देचा अच्छी उपवा आपने रॉकेट बेजा गान का सभी दाम दिला दो देखो 36 गड़ जाओ उधर पूछो उधर पूछो क्या रेट है आपको 36 गड़ में पता लगेगा कि 2500 रुपे गान का रेट है किसानों को 2500 रुपे मिलते हैं और इधर क्या है ग्यारा सो ये तेरा सो तो भाई आप एक बात बताओ मुझे यहां पर बहुत सारे किसान होंगे अब 36 गड़ की सरकार पच्छिस सो दे रही है और यहां पर कितना ग्यारा सो तेरा सो तेरा सो तो यह जो पच्छिस सो और तेरा सो के भीच में जो पैसा ही कहा जा रहा है कहा जा रहा है यह सीधा डायरेक्ट उदर जा रहा है उद्योग पतियों के पास अच्छा एक और बात समझो अभी मैंने पिछली मीटिंग में बोला लजा आप तीवी देखते हो ना है न देखते हो अच्छा दिन भर तीवी पे आपको किसका चैरा दिखाई देता है indispensable किसका दिखा से बोलrich किसका दिखाई देता है है अच्छा मुझे एक बात समझाओ यह रोग बैटे आपको नरेंद्र-मोदी कि आपने अपने आपसे कभी पूचा क्यों नहीं दिखता कि मैं आपको बताता हूं कि पहला सवाल आप अपने आपसे पूचो मीडिया किसका है मीडिया किसानों का है मीडिया मजदूरों का है मीडिया बेरोजगार युवाओं का है नई मीडिया किसका है is a Hey Narendra Modi का निए तो उनके लिए काम करते हैं वह नरेंद्र के मालिकों का है हिंदुस्तान के 10-15 अउद्योग पतियों का है मीडिया इस लिए राहूल गांढधि का चेरह मीडिया पे नहीं दिखाई देने वाला राहुल गांधि का चेरह देखना है तो जाके किसान के घर में चले जा, उससे पूछो, तुम्हारा काम कौन करता है, किसान बताएगा, राउल गांदी करता है राह pocz गांधी का चेहरा देखने है तो बेरुदगार युवा के पास जाओ उसे पूछो भाईya तुम्हारे ले खुड़ा होता है बेरुदगार युवा कहेगा राहुल गांधी खड़ा होता है क्योंकि नरेंद्र मodIDE का चेहरा मीडिया पे टीवी पे को समझनी ही पड़ेगी और कोई रास्ता ही नहीं आपके लिए कि जब तक आप ये बात नहीं समझोगे तब तक हिंदुस्तान में बेरोजगारी रहेगी तब तक आपको पानी पीने का पानी नहीं मिलेगा तब तक आपको बिजली नहीं मिलेगी तब तक आपकी जमीन हर रो झाल झाल